वसीन साब स्वागत है आपका गुड मॉनिंग बताए किस से साब से आप बाजार में इस तेजी को देख रहे हैं और क्या टॉपिक्स होंगे आपकी अब उसमें आप सिप कीजिए या कुछ और कीजिए यह आपकी इच्छा है मैंने आपको यह भी का था मेरा जो यूएस पे किसी ने मेरे को जो टेक्निकल उन्होंने का 1.61 इस एट मन्थ हाए दो इस आपको फॉल फ्राइडे को अगर ग्लोबल सेल आप या कोई वीकनस आएगी तो आपको मौका मिलेगा इंडिया में पाटिसिपेट करने का तीन चीज़े और पॉजिटिव कहूँ आपके नेबर के साथ यू मस्ट बेस्ट लेवल एवर इवन दे लास्ट 10 एर यू आपको एंडिया में पाकिस्तान आपको 45 परसंट रिटर्न आया है लस देन तेन देज में तो आप इंजॉई कीजे लेकिन ये शेर 75 रुपे के लिए दरब जा रहा है जो तीन शेत्र मुझे बहुत बुलिश है वो है आटो रियल इस्टेट एंड बैंक्स आप उसमें निगलेट मत कीजिए आटो सेल्स आर गों टो जूम मारूती ने कहा है उन्होंने 20 लाख एक्सपोर्ट की है गाडियां और उनके पास यह ओरिंग फ्लो यह वह बहुत स्तुंग है तो अलॉंग विद लोकल मार्कित अटो इक्सपोर्ट का था था फाइब निटीफोर वाला इसी इसी चेसो पंद्रा भिग्या 613 और हैट्ल टेक नौसौ पंद्रा वाला 936 बिग्या आपको टेक महिंद्रा क्लोजिंग सजन मे TVS के साथ का था Tech Mahindra is the top gainer 3.5% TVS is up 2% तो please keep booking profits also अब आपके लिए दो भाइस हैं और दोनो quality stocks हैं आपके तो मैं शुरू करूँ बिलकुल भसीन साब, इंतजार है तो पहला भाइ होएगा इंडी को I think air traffic is going through the roof एरपोर्टों में खड़े होने की जगा नहीं है और पेंटा फिलिंग बहुत है 1650.55 में लीजिए 1612 का stop loss है और target इसका मुझे 1730 से 1750 दिखता है दूसरा भाइब होएगा जो आज की date में मिरको रुपी में आप थोड़ी सी वीक्नस दिखती है and the best proxy would be TCS quality stock which has corrected 10% from highs you can't go wrong 2950 to 2945 to 50 में लीजिए 2904 का stop loss है 3075 to 3100 would be my near term target on TCS चलिए तो 3100 के target के लिए आप TCS खरीच सकते हैं और 1730 के लक्षे के लिए आपको भसीन साब एक राय दे रहे है long side पर momentum इंडिगो पर आज दोनों large caps आपके पसंदीदा list में आते हुए